स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rajiv competitive classes में। दोस्तों, जैसे आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट उन्होंने क्या किया है, एनआईओएस का जो सर्टिफिकेट है जो आपका 2017 से जो 19 का सेशन में ये किया गया था, तो इसी को जो आपका एनआईओएस जो भारत सरकार के द्वारा करवाया गया था एंड उसी का जो सर्टिफिकेट है उसको इनवैलिड कर दिया गया, अमान्य घोषित कर दिया गया है। अब क्यों, देखिए यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है वो कह रहा है कि ये जो सर्टिफिकेट है इसका ये मतलब, अ, कोर्स करवाया गया ये 18 मंथ में करवाया गया, लेकिन यहाँ पर जो आपका सर्टिफिकेट है उसमें दिया गया है 2 वर्ष। तो इसी को लेकर अभ्यर्थियों ने किया क्या किया है, आरटीआई किया है, अ, जो सरकार है उन पर आरटीआई किया है कि ये सच में क्या, ये पूछा है कि ये 18 महीने का है या फिर ये 2 वर्ष का है। तो इसी को लेकर सरकार के तरफ से ये एक मतलब इसका जवाब आया है, ये आरटीआई का जवाब है। तो यहाँ पर दो दो आरटीआई किए गए थे अभ्यर्थियों को, तो दोनों का जवाब आया है और ये जवाब में क्या है इस वीडियो को, इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो ये वीडियो को आपको अंत तक देखना है। तो चलिए आगे देखते हैं, मतलब इसका जवाब में आया क्या है। तो ये देखो, ये है उसका जवाब। अब जवाब क्या है कि Ncte ने आरटीआई अधिनियम जो 2009 के अनुसार अधिसूचना 23/8/2010 और 19/7/2011 द्वारा प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए जो न्यूनतम योग्यता निर्धारित की है, उनमें से एक यह है कि इसके लिए 2 वर्षीय डीएलएड की आवश्यकता है। और पॉइंट टू, वो पॉइंट टू में दिया गया है, एक तो यहाँ पर ये बात आ रही है 2 वर्ष के लिए आवश्यकता है डीएलएड की योग्यता आवश्यकता है, तो इनका सर्टिफिकेट में 2 वर्ष तो दिया गया है ये। और दूसरा कहा गया है कि कृपया स्पष्ट करें कि क्या यह 2 शैक्षणिक वर्ष है या 24 महीना, या ये दो मतलब 2 वर्ष इसका कहलाएगा सर्टिफिकेट या फिर ये 24 महीने का कहलाएगा। जबकि Ncte जो विनिमय 2014 है उसमें परिष्ठ 2 पैरा 2.1 में Deled कार्यक्रम की अवधि के बारे में बात करता है और परिशिष्ट 9 पारा आगे दिया हुआ है कि न, नौ पारा में तीस आपका जो पॉइंट तीन में दिया गया कि ये 24 महीने बल्कि 2 शैक्षणिक वर्ष के बारे में बता करता है, ठीक है, बा-, मतलब बात करता है। यहाँ पर दिया गया एक तो 24 महीना, लेकिन यहाँ पर जो सर्टिफिकेट है उसमें 2 वर्ष का ही बात किया गया है, 2 वर्ष ही लिखा गया है। और यहाँ पर प्रश्न आता है कि आपका 23/8/2010 और 19/7/2011 वार्ता में 2 वर्षीय डिप्लोमा की अधिसूचना है, कृपया उल्लेखित 2 वर्ष को परिभाषित करें और क्या वे 24 महीने या 2 शैक्षणिक सत्र या वर्ष हैं, क्योंकि Ncte विनियम 2014 द्वारा कोई डिप्लोमा नहीं और समय-समय पर संशोधित महीनों की संख्या के बारे में बात करता है और दस्तावेज उपलब्ध नहीं कराया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये टोटल की इसमें बातें निकल कर आ रही है। और एक और यहाँ पर जो आरटीआई किया गया था उसकी ये जवाब है। इसमें विषय क्या दिया गया है कि सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत सूचना, मतलब आरटीआई से आप किसी से भी पूछ सकते हैं कोई सवाल। अब देखो, एक तो यहाँ पर कहा गया महोदय कि पंजीकरण संख्या के साथ आपके आरटीआई अनुरोध के संबंध में ये उनका पंजीकरण संख्या है, इसमें दिनांक 9 तारीख यानी आपका 9 तारीख बार आपका बारहवां महीना 2023 सूचित किया जाता है। देखो यहाँ पर जो ये डेट है इसको एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। तो ये 9 तारीख का ही डेट है और 9 तारीख ये 2024 में बात की जाती थी, बारहवां महीना में 9 तारीख को इसमें सूचित किया जाता है कि आपके द्वारा जो मांगी गई जानकारी का उत्तर इस प्रकार है, यानी आपके द्वारा जो उत्तर मांगी गई थी कि ये 2 वर्ष का है, 18 महीने का है या फिर 2 वर्ष का है। तो आगे बात आती है कि संबंधित विभाग द्वारा भेजी गई अधिसूचना को भारत के राजपत्र के भाग 3 खंड 4 में प्रकाशित नहीं किया गया, क्योंकि संबंधित विभाग ने इस विभाग के जो दिशा निर्देशा का पालन नहीं किया और अधिसूचना प्रकाशित करने के लिए आवश्यक भुगतान नहीं किया। और यदि आप उपरोक्त दिए गए उत्तर से संतुष्ट नहीं हैं तो आप प्रथम अपील दायर कर सकते हैं, ठीक है। और विभाग और अधिसूचना प्रकाशित करने के लिए आवश्यक भुगतान नहीं किया गया। और यदि आप देखिए यहाँ पर अगर आपने मतलब ये जो आपका उत्तर है उन्होंने दिया है, अगर इससे आप संतुष्ट नहीं है तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, प्रथम जो अपील होता है उसको पदाधिकारी यानी श्री के समक्ष अपनी अपील दायर कर सकते हैं। और ये संजय सिंह प्रकाशन नियंत्रण सिविल लाइंस दिल्ली और ये इनका एड्रेस वगैरह, ठीक है। और ये 30 दिन के भीतर ही आप करेंगे जब आपको अगर अपील दायर करना है तो। तो अभ्यर्थियों ने क्या किया था, अपना मतलब क्वेश्चन पूछा था आरटीआई के तहत और सरकार के द्वारा ये क्या किया गया, उत्तर दिया गया कि यानी जो भी मतलब संबंधित जो सूचना भेजी गई है उसमें भारत के राजपत्र के भाग 3 खंड 4 में प्रकाशित नहीं किया गया, क्योंकि संबंधित विभाग ने इस विभाग के निर्देश जो दिशा निर्देशा का पालन नहीं किया और अधिसूचना प्रकाशित करने के लिए आवश्यक भुगतान नहीं किया, ठीक है। तो यानी ये बात आ रही निकल कर कि जो मतलब इसके लिए भुगतान नहीं किया गया, इसीलिए ये जो गजट है उसको पारित नहीं किया गया, ठीक है। तो चलिए ये था इस वीडियो में आज का अपडेट। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और जो भी नोटिफिकेशन है उसको लेकर आएंगे आप तक पहुंचेंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रख लें। मिलते हैं अगले वीडियो में।